आप डेली सुवाउड के ब्रश तो करते हो, पर आप जो सबसे पहली गलती करते हो, वो है ब्रशिंग की डियूरेशन, यानि आप कितनी देर तक ब्रश करते हो, सामानने तोर पर आप उठते हो और फटाफट जाके ब्रश निकालते हो, और तुरंद ब्रश करने लगते हो, क्योंकि आपको और भी जरूरी काम होते हैं, पर अगर आप ब्रश जल्दी जल्दी और थोड़े समय के लिए करोगे, तो आपको कोई फायदा नहीं होता, डेंटिस्ट, यानि दंथ चिकित्सकों का ये कहना है, कि जो आपकी तूदपेस्ट है, उसे पूरी तरह से काम करन के लिए लगबग दो मिनिट का समय लगता है, पर एक सर्वे में कई लोगों का टेस्ट लिया गया था, और उसमें ये पता चला था, कि लोगों की जो सामाने आदत होती है, उसके चलते, वो हमेशा एक मिनिट से भी कम समय तक ब्रश करते हैं, और आप भी शायद यही करते हैं, वो तो आप हर वड़ी में करते हो, इसलिए आपको 45 सेकंड करने के बाद भी ऐसा लगेगा, कि चलो भाई, एक मिनिट हो गया, एक मिनिट से कम ब्रश करोगे, तब तो कोई फायदा ही नहीं होता, उसे अच्छी तरह से काम करने के पहले ही, आप निकाल के फेक देते ह तो विज्ञान की इस बात को आपको मानना चाहिए, कि अगर आप दो मिनिट तक ब्रश करोगे डेली, तो आपकी दांतों में कभी कोई प्रॉबलम यानि कोई समस्या नहीं होगी, इसलिए मैं आपको यही कहूंगा, कि अपने स्मार्टफोन में किसी भी टाइमर आप को ड आइने रखता है, इसलिए दांतों को हिल्दी रखो, और ब्रश करने में कंजूसी ना करो, हर चीज की एक्सपायरी डेट होती है, जैसे चिप्स और दवाई, पर इस दुनिया में ऐसी कई चीज़े हैं, जो कभी भी एक्सपायरी नहीं होती, और जिसे आप जिन्दगी भ ब्रश करते हो, उसकी कोई एक्सपायरी डेट के बारे में तो आपने कभी ने सुना होगा, है ना, और उसके डब्बे पर भी ये कहीं नहीं लिखा होता, और इसके चलते आपको ये लगता है, कि ब्रश को तो बहुत सालों तक इस्तमाल कर सकते हो, आपका दांत, महिने के बाद, आपको अपना ब्रश बदलना चाहिए, मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूँ, जो सालों तक एक ही तूट ब्रश का इस्तमाल करते हैं, फैक्ट ये है, कि अगर आपकी आदत धीरे धीरे ब्रश करने की है, और आप बहुत अच्छे से खयाल रखते हो, अपन तीन महिने में अपनी तूट ब्रश को जरूर चेंज करना,